किसान साथियों, अभी हम अपने भिंडी के प्लाट पे खड़े हैं। तो आज अगर हम इसकी सिचुएशन, इसकी कंडीशन बताएँ भिंडी की, तो भिंडी जो है वो हो गई है लगभग तेईस चौबीस दिन की भिंडी हो गई है और आज दो मार्च है। तो आप भिंडी की कंडीशन देख सकते हैं, लगभग जो है ये तीन चार चार पाती की भिंडी हो गई है, पांचवी पाती निकलनी है। इस भिंडी में किसान भाइयों आपको हम बताना चाहते हैं कि ये चालीस पैंतालीस दिन के बाद इसमें फूल आने लगेगा और पचास पचपन दिन में इसमें फल जो है टूटने लगता है। इसमें अभी इसकी तीसरी सिंचाई हमने किया है। तीसरी सिंचाई करने के बाद, करने से पहले हमने इसमें जो है थोड़ा सा ये जिंक, नाइट्रोबेंजन और ह्यूमिक एसिड और यूरिया खाद का प्रयोग किया था इसमें। उसके बाद हमने इसमें छिड़काव किया था फंगिसाइड का, जो साफ कंपनी का आता है, यूपीएल कंपनी का साफ आता है, और हमने छिड़काव किया था इमिडाक्लोप्रिड और साथ में हमने स्टिकर दिया था। तो इसका इसका छिड़काव किया था और जो है हमने और बाकी जो है ज़मीन में डाला था। तो इस प्रकार से जो है अभी तो पौधे बहुत स्वस्थ लग रहे हैं, इसमें किसी प्रकार की कोई दिक्कत जो है नहीं आ रही है। देखते हैं आगे कैसा होता है। किसान भाइयों, ये सारी जानकारी हम आप तक इसलिए पहुंचाते हैं कि हम ज़मीनी लेवल पर इसको कर रहे हैं और हम जो रियल चीज़ होती है वो आप तक भेजते हैं, जिससे कि आप लोगों को भी इसकी जानकारी मिले। तो इस प्रकार से जो है भिंडी चल रही है। भिंडी अभी बहुत ही अच्छी है, इसकी जो है निराई हो गई है, इसमें बहुत ज़्यादा मोथा घास हो गई है जैसा आप देख रहे हैं। तो इसकी निराई जो है हमने करवा दिया था, लेकिन ये दोबारा से बहुत तेज़ी के साथ निकल रहे हैं। तो हमें लगता है कि इसकी एक आध बार अभी निराई और करानी पड़ेगी। किसान भाइयों, हमने खेत की घेराबंदी किया है, उसके बारे में भी हम आपको जो, जो है मिनिमम बजट में मैक्सिमम लाभ पर जो हम काम कर रहे हैं उसको भी हम आपको दिखाएंगे, लेकिन हम उसको अगली वीडियो में आपको दिखाते हैं। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।